कॉफी कैन पोर्टफोलियो उन्नीस सौ चौरासी में कर्बी द्वारा लिखे गए एक नोट में उन्होंने एक घटना के बारे में बताया। क्या हुआ था कि उनकी क्लाइंट के हस्बैंड ने कर्बी के कहने पर 5000 यूएस डॉलर्स के शेयर्स खरीदे। कर्बी ने तो अपने शेयर्स बेच दिए, पर उन्होंने अपने पोर्टफोलियो को बचाकर रखा, उसमें से कुछ बेचा नहीं। समय के अंतराल में उन शेयर्स में बहुत सारी वेल्थ जुड़ती गई। लगभग 10 साल बाद जो शेयर 5000 यूएस डॉलर का था, वो अब 8 लाख यूएस डॉलर का हो गया। कर्बी ने इस घटना को कॉफी कैन इन्वेस्टमेंट का नाम दिया। पहले के जमाने में जब बैंक नहीं हुआ करता था तो लोग इन्वेस्टमेंट के लिए इतने जागरूक नहीं हुआ करते थे, तो वो कॉफी के खाली कैन में अपने बचाए पैसे रख दिया करते थे। जैसे कि हमारी दादी, नानी या माँ जितने भी पैसे बचाती थी उसे दाल या चावल के डिब्बे में रख देती थी और उसे खर्च नहीं करती थी। वो लोग अक्सर पैसे रखकर भूल जाया करती थी ताकि दीदी की शादी के लिए कुछ पैसे अलग से बच जाए या नया घर या कार ले सके। इस छोटे से निवेश का मुख्य उद्देश्य यही होता था कि पैसे तुरंत न खर्च करो, बल्कि उसे बचा कर रखो। अमेरिका में भी यही होता था कि लोग पैसे बचा के कॉफी के कैन में गद्दे के नीचे रखकर भूल जाया करते थे। इन्वेस्टर भी अगर बेफिक्र रिटायरमेंट का सपना देख रहा है तो उसे भी अपनी इक्विटी को खरीद कर भूल जाना चाहिए ताकि लंबे समय में उसकी वैल्यू बढ़ सके। 5000 लिस्टेड कंपनी में से हमें शुरुआत उन कंपनी की खोज से करनी होगी जिनका मार्केट में न्यूनतम कैपिटलाइजेशन 100 करोड़ हो, क्योंकि इस स्तर की नीचे वाली कंपनी इतना ज्यादा रिलायबल नहीं होगी। आगे बढ़ते हुए हम उन कंपनियों को देखेंगे जिनकी सेल हर साल 10% बढ़ रही हो और साथ ही साथ जिनका आरओसीई यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कम से कम 15% बढ़ती हो। अगर कंपनी अपनी कैपिटल एसेट में लगाती है तो शर्तिया उस कंपनी का कैश फ्लो और प्रॉफिट भी बढ़ेगा। तो जितनी भी कैपिटल कंपनी ने लगाई होगी वो इक्विटी और डेट का जोड़ होगा। अब आप पूछेंगे आरओसीई यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड होता क्या है? ये एक तरह का वित्तीय अनुपात है जो उद्योग पर लगी कुल कैपिटल से उत्पन्न लाभ प्रतिशत को मापने में सहायता करता है। अगर दूसरी तरह से कहा जाए तो व्यापारी इसका प्रयोग ये मापने में करते हैं कि उद्योग अपनी पूंजी का प्रयोग व्यवसाय में अच्छी तरह से रिटर्न प्राप्त कर रहा है कि नहीं। इसको निकालने के लिए हमें जरूरत होती है ब्याज और टैक्स से पहले का और डेट लायबिलिटी और शेयर होल्डर की इक्विटी के जोड़ की। फिर इन दोनों को गुणा कर दिया जाता है, उसके बाद निकलता है हमारा आरओसीई।
पिछले गत 10 वर्षों में भारत की जीडीपी की वृद्धि दर औसतन 13.8 प्रतिशत ही बढ़ी है। नॉमिनल जीडीपी वृद्धि और रियल जीडीपी वृद्धि अलग अलग होती है, क्योंकि नॉमिनल वृद्धि महँगाई से एडजस्ट नहीं की जाती, जबकि रियल जीडीपी वृद्धि इन्फ्लेशन से घटाई जाती है। आर्थिक सर्विस स्टॉक के लिए हम आरओई यानी रिटर्न ऑन इक्विटी और सेल्स वृद्धि के फ़िल्टर को सुधारते हैं। हम लोग रिटर्न ऑन एसेट के मुकाबले रिटर्न ऑन इक्विटी को ज़्यादा तरजीह देते हैं, क्योंकि ये बैंकों के लिए बेहतर मापदंड है। इससे बैंक ये पता लगाते हैं कि वो दिए गए इक्विटी कैपिटल बेस पर समय के साथ हाई इनकम जनरेट कर पाएँगे कि नहीं। अगर ऋण वृद्धि 15 प्रतिशत है, गत 10 वर्षों में भारत की नॉमिनल जीडीपी वृद्धि दर 13.8 प्रतिशत है और लोन वृद्धि कम से कम 15 प्रतिशत है तो ये इस बात का सूचक है कि बैंक बिज़नेस साइकिल के लिए पैसा दे सकती है। हिस्टोरिकल डेटा ये कहता है कि कॉफी कैन पोर्टफोलियो में पिचानवे प्रतिशत संभावनाएँ होती हैं कि वो सकारात्मक रिटर्न देगा अगर इसे तीन साल तक होल्ड कर लिया गया तो, और अगर इसे पाँच सालों तक होल्ड कर लिया गया तो पिचानवे प्रतिशत तक चांसेस कि नौ प्रतिशत से ज़्यादा रिटर्न दे। अगर पोर्टफोलियो 26 प्रतिशत हर साल रिटर्न दे रहा है तो 10 सालों में यह 10 बार बढ़ेगा, 20 सालों में 100 बार और 30 सालों में 1000 बार। कहते हैं कि अगर किसी राजा के राज्य की महानता को देखना है तो हमें यह देखना चाहिए कि इसने कितने दिनों तक अपने साधन में राज किया। अगर स्टॉक मार्केट में निवेश की बात आती है, इसकी योग्यता इस बात से मापी जाती है कि कंपनी अपने मोट के बावजूद भी ग्रोथ कर रही है कि नहीं। अगर बिज़नेस छह प्रतिशत अपनी कैपिटल का कमाता है और आपने उसके स्टॉक 40 सालों तक होल्ड करके रखे हैं, तो आप उसमें छह प्रतिशत से ज़्यादा नहीं कमा सकते, फिर भले ही आपने उसे अच्छे खासे डिस्काउंट में ही क्यों ना खरीदा हो। लॉन्ग रन में अर्निंग ही स्टॉक मार्केट में रिटर्न का चालक है। अर्निंग में वृद्धि होना दो स्वतः मापदंडों का नतीजा है। पहला है व्यवसाय में लगाई गई कैपिटल में वृद्धि और व्यवसाय की योग्यता कि वो रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लाइड में कुछ इजाफा करे। अगर अर्निंग को बढ़ाना है तो या तो व्यवसाय के आरओसीई को मेंटेन किए हुए उसकी कैपिटल इंप्लाइड में वृद्धि करे, या फिर ऑपरेटिंग एफिशिएंसी को बढ़ाकर व्यवसाय की कैपिटल इंप्लाइड को मेंटेन करे। वॉरेन बफेट ने शेयर होल्डर्स को लिखे गए लेटर में बताया है कि रिटर्न ऑन कैपिटल पर आधारित तीन तरह के बिज़नेस हो सकते हैं। पहला, ऐसे बिज़नेस जिनमें कम कैपिटल लगे और ज़्यादा अर्निंग हो।
दूसरा, ऐसे बिज़नेस जो आरओसीई को जनरेट करने के साथ साथ कैपिटल को भी बढ़ाना चाहते हैं। ऐसे व्यवसाय जो आगे बढ़ रहे होते हैं, उन्हें वर्किंग कैपिटल की भी ज़रूरत होती है, जो सेल की वृद्धि के अनुसार बढ़ती है और साथ ही साथ उन्हें फिक्स्ड एसेट में भी इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है। ऐसे बिज़नेस एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है, जब तक कि वो अपनी कैपिटल एम्प्लाइड पर अच्छा रिटर्न पा रहे हैं। तीसरा, ऐसे बिज़नेस जिनको पूंजी चाहिए होती है, पर पूंजी पर लो रिटर्न जनरेट करते हैं। Coffee can portfolio twin filter लागू करती है। एक जो है आरओसीई जो 15 प्रतिशत से ज़्यादा हो और रेवेन्यू ग्रोथ जो 10 प्रतिशत हो। इसके साथ साथ ये कंपनियों को 10 साल तक होल्ड भी करते हैं। भारत के निवेशकों को लॉन्ग रन में हाई क्वालिटी फ्रेंचाइजी के साथ रहना चाहिए और वैल्यूएशन को इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देनी चाहिए। लंबे समय तक होल्ड करना और आरओसीई और रेवेन्यू ग्रोथ में स्थिर रहना कॉफी कैन पोर्टफोलियो की आगे दी गई थीमों पर आधारित होता है। पहला, बिज़नेस से बिज़नेस के बजाय बिज़नेस से उपभोक्ता। इसका मतलब हुआ कि बी टू सी व्यवसाय वो होता है जो अपने उत्पाद सीधे कस्टमर को बेचता है और बी टू बी वो व्यवसाय होता है जो एक बिज़नेस से दूसरे बिज़नेस को बेचे। बी टू सी बिज़नेस ज़्यादातर बैंकिंग और फार्मा में होता है। इसमें कस्टमर से सीधे निकटता होने के कारण ये अपने कंज्यूमर में एक एवोल्यूशनरी ट्रेंड भी चला सकते हैं। दूसरा, सिक्लिकल के मुकाबले स्ट्रक्चरल है। ऐसे लॉन्ग रन के निवेशक जो स्ट्रक्चरल स्टॉक में सफलता से निवेश करना चाहते हैं, उन्हें स्टॉक और सेक्टर की अच्छे से जाँच पड़ताल करनी पड़ेगी। ऐसे बिज़नेस या कंपनी को नजरअंदाज करना पड़ेगा जो अपनी कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारा लोन लेती है। अगर उन कंपनियों में तरलता नहीं है तो उनके लॉन्ग रन तक चलने की संभावनाएँ भी कम हो जाती हैं। ऐसी कंपनियों का चुनाव करना होगा जिनके पास ज़्यादातर अप्रत्यक्ष संपत्ति है, जैसे लाइसेंस या पेटेंट। इस चैप्टर में दोस्तों, आपने समझा कि कॉफी कैन पोर्टफोलियो होता क्या है और इसमें हम कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, आगे जाकर इसको ग्रो करवा सकते हैं। हम आशा करते हैं कि इस चैप्टर से आपकी जानकारी में इजाफा हुआ होगा। आगे चलकर हम आपको ऐसी ही कई और जानकारी देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।